नमस्कार and welcome to Curiously Education. मैं हूँ Prashant Mavani. दोस्तों, आज हम vaccine equity, TRIPS Agreement और भारत के स्टैंड के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। एज we all know कि जब से पेंडेमिक की शुरुआत हुई है, दुनिया के अलग-अलग देशों ने अलग-अलग प्रकार के covid19 को लेकर चैलेंजेस फेस किए। हमारे देश के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था। जस्ट इमेजिन कि एक ऐसा देश जो लगभग 17 टू 18% दुनिया की पॉपुलेशन वाला देश है, इतनी भीड़ है यहाँ पर, तो ऐसे देश में पेंडेमिक अगर फैल गया तो इसको रोकना नियरली इम्पॉसिबल सा लग रहा था, right? And we are of course world's second largest population. तो भारत के लिए ये एक बहुत बड़ा ख़तरा था, उस टाइम पर बहुत ज़्यादा डर भी लग रहा था, लेकिन thank God के भारत जो है इसने खुद की एक covid19 की वैक्सीनेशन निकाली और इसी के साथ साथ जो यूके की vaccine है तो उसका प्रोडक्शन भी हमने यहाँ पर किया। तो इसकी वजह से भारत जो है वो covid19 को झेल पाया, covid19 के खिलाफ लड़ पाया और आज जो स्वतंत्रता हम एंजॉय कर रहे हैं thanks to हमारी capacity, we are the pharmacy of the world. और हमने दुनिया के अलग-अलग देशों को भी covid19 की वैक्सीनेशन प्रोवाइड की। हमने हमारे रीजन में भी जैसे श्रीलंका है, नेपाल है, भूटान एक्सेट्रा देशों को भी covid19 वैक्सीनेशन प्रोवाइड की। And it's not just about covid19 vaccine. उससे पहले जब vaccine नहीं थी उस टाइम पर let's say mister Trump malaria की कोई दवाई हमसे मंगवाते थे, क्योंकि उस टाइम पर ट्रायल एंड एरर चल रहा था। आपको याद होगा कि मलेरिया की कुछ दवाई जो हैं तो उससे आप कोविड को ट्रीट कर सकते हैं एक्सेट्रा। तो यूएसए हमसे ये सारी दवाई मंगवाता था और हम ये सारी दवाई जो हैं वो विदाउट एनी मनी बहुत सारे देशों को प्रोवाइड कर रहे थे, राइट। अगर हम covid19 वैक्सीनेशन के आंकड़ों की बात करें तो 28 मई 2022 तक हमने 193 करोड़ डोजेस जो हैं वो डिलीवर किए हैं हमारे देश के लोगों को। And this is possible only because हम रिसिपिएंट नहीं हैं इस vaccine के, हम इनफैक्ट मैन्युफैक्चरर हैं और हम सप्लायर हैं। That's the only reason कि हम इतने सारे डोजेस जो हैं वो दे पाए हैं। दोस्तों, मैं इस बात पर इतना ज़्यादा एम्फेसिस, इतना ज़्यादा स्ट्रेस इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि दुनिया के आज भी बहुत सारे ऐसे देश हैं, अफ्रीका के कुछ ऐसे देश हैं, एशिया के देश हैं, साउथ अमेरिका के और कुछ ऐसे आइलैंड नेशंस हैं जिनके पास आज भी covid19 की वैक्सीनेशन की उतनी ज़्यादा क्वांटिटी नहीं है। बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पर सिंगल डोज की बात करें तो कुछ 15 से 20 परसेंट लोगों को ही फर्स्ट डोज मिला है। बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पर डबल डोज की बात करें, सेकंड डोज की बात करें तो सिंगल डिजिट में फाइव परसेंट, एट परसेंट ऐसे लोगों को ही सेकंड डोज जो है वो मिल पाया है। तो आज भी covid19 जो है वो हमेशा हमेशा के लिए गया नहीं है। It is just round the corner. पता नहीं कब एक नया वर्जन आ जाए, एक नया वेरिएंट आ जाए, और अभी तक जो हमने vaccine यूज़ की है उसको अगर बाईपास कर देगा तो you can imagine कि कितना बड़ा इकोनॉमिकल, सोशल, कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए भारत ने जो स्टैंड लिया है ये काफ़ी काबिल तारीफ़ है, राइट। भारत ने हमेशा vaccine equity को सपोर्ट किया है और भारत की जो मदद की है एक देश ने, that is South Africa. The reason is कि साउथ अफ्रीका का खुद का एक कड़वा अनुभव हो चुका था एच आई वी एपिडेमिक के साथ। जब एच आई वी फैल रहा था उस टाइम पर साउथ अफ्रीका में बहुत सारे एच आई वी के केसेस थे और उस टाइम पर दुनिया के जो डेवलप्ड देश हैं वो साउथ अफ्रीका को राइट टाइम पर दवाएं और सपोर्ट ये सारी चीज़ें प्रोवाइड नहीं कर रहे थे। तो ये एक कड़वा अनुभव जो है वो अफ्रीका के, साउथ अफ्रीका के जहन में है और इसीलिए जब ये covid19 वैक्सीनेशन की बात आई, जब vaccine equity की बात आती है तो भारत को रॉक सॉलिड सपोर्ट प्रोवाइड करता है ये देश, दैट इज़ साउथ अफ्रीका. अब ये दोनों देश यानी कि इंडिया और साउथ अफ्रीका कैसे vaccine equity हासिल करना चाहते हैं with the help of TRIPS waiver. TRIPS का मतलब होता है trade related aspects of intellectual property rights, इसका शॉर्ट फॉर्म है ट्रिप्स। ये जो ट्रिप्स है ना, ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का एक एग्रीमेंट है और अगर मैं बहुत ही लेमेंस लैंग्वेज में बात करूं तो इसमें यह है कि let's say अगर कोई इमरजेंसी आ जाती है जैसे कि covid19 पेंडेमिक, तो ऐसे समय पर अगर कोई देश covid19 की वैक्सीनेशन को प्रोड्यूस कर लेता है, कोई एक नया आविष्कार करता है, तो उस आविष्कार पर आप कोई बाधाएं नहीं लगाएंगे। वो फॉर्मूला जो है वो दुनिया के सारे देशों के साथ आप शेयर करेंगे ताकि उस पर्टिकुलर दवाई का प्रोडक्शन जो है ज़्यादा से ज़्यादा किया जा सके और दुनिया के ज़्यादा से ज़्यादा देशों को वो दवाई जो है वो हम पहुंचा सके और ह्यूमैनिटी को हम बचा सकें। तो ये है ट्रिप्स वेवर और ये एक बहुत ही अच्छा वेवर है कि इमरजेंसी के टाइम पर इसका इस्तेमाल किया जाए। लेकिन ये तो एक एग्रीमेंट है, बात अगर करें इम्प्लीमेंटेशन की तो जो एग्रीमेंट है और इम्प्लीमेंटेशन है उसमें एक बहुत ही बड़ा गैप है। और हमारे देश भारत का जो vaccine मैत्री प्रोग्राम है उसने हमेशा से इसी चीज़ को सपोर्ट किया है कि no one is safe until everyone is safe. As we all know कि अगर कोई नया वेरिएंट आ गया और अभी जो हम कोविड की वैक्सीनेशन का यूज़ कर रहे हैं अगर उसको भी बाईपास करके अगर वो हमें अफेक्ट करने लगा तो जो नुकसान होगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन उठाएगा, और ये जो नुकसान होगा वो ऐसा होगा जिसमें से हमें कभी भी रिकवरी जो है वो नहीं मिलेगी। जो नुकसान हो गया वो हो गया, उसमें से वापस हम कभी नहीं निकल पाएंगे। तो इंडिया और साउथ अफ्रीका ने अक्टूबर 2020 से ही इस चीज़ को सपोर्ट करने की शुरुआत कर दी थी और दुनिया के अलग-अलग देशों को ये दोनों देश जो हैं वो कहने लगे कि देखिए ट्रिप्स वेवर को फॉलो करते हुए हमें और ज़्यादा प्रोडक्शन करना चाहिए और ये फैसिलिटीज़, टेक्नोलॉजी, पैसे, ये सारी चीज़ें डेवलप्ड देशों को डेवलपिंग देशों के साथ शेयर करनी चाहिए ताकि हम vaccine equity को हासिल कर सकें। फिर यही जो प्रपोजल है उसमें कुछ रिवीजन किए गए ऑन ऑन मई 2021 और अब दुनिया के बहुत सारे डेवलपिंग देश जो हैं वो भारत के और साउथ अफ्रीका के इस स्टैंड को सपोर्ट कर रहे हैं। India took the lead in proposing the TRIPS waiver for vaccine and other health goods despite having no direct interest. देखिए, ये वक्त ऐसा था जब हमारे पास ऑलरेडी vaccine थी, हम तो दुनिया के दूसरे देशों को vaccine सप्लाई कर रहे थे, फिर भी भारत ने एक स्टैंड लिया। भारत ने ये स्टैंड लिया कि दुनिया के सभी देशों के पास vaccine जो है वो पहुंचनी ही चाहिए। और भारत के इसी स्टैंड की वजह से, साउथ अफ्रीका के इसी स्टैंड की वजह से आज दुनिया के जितने भी डेवलपिंग देशों के पास जो भी वैक्सीनेशन की क्वांटिटी पहुंची है तो इसमें एक बहुत ही लीड रोल प्ले किया है। और भारत को दुनिया के बहुत सारे देश जैसे कि यूरोपियन यूनियन, यूके, स्विट्ज़रलैंड, अलग-अलग जो देश हैं वो कह रहे थे कि देखिए आप अभी प्रॉफिट कमा लीजिए, आप इन सारे देशों को vaccine पहुंचाने की बात मत कीजिए, लेकिन फिर भी भारत ने अपना कमिटमेंट जो दिया उसी कमिटमेंट पर खड़ा रहा। और आज देखिए ये यूरोपियन यूनियन, यूके, स्विट्ज़रलैंड जैसे देश जो हैं वो दुनिया के गरीब देशों तक vaccine पहुंचाने में एक बाधाएं क्रिएट कर रहे हैं, राइट। वो ये ट्रिप्स वेवर और इन सारी चीज़ों को लेकर कुछ हर्डल्स जो हैं वो क्रिएट कर रहे हैं। और भारत ने क्लियरली बता दिया कि हमें जहां जब लाइफ सेविंग मेडिकल सप्लाईज की बात आती है तो ये कोई नॉर्मल जो सामान है उस प्रकार से हमें इसको नहीं देखना चाहिए। नॉर्मल सामान जो होता है ना उसको फैशन मॉडल से बेचा जाता है। What is fashion model? Fashion model का मतलब ये होता है कि जब कोई प्रोडक्ट है तो उसकी डिमांड ज़्यादा है, उसकी सप्लाई कम है, तो you know demand और सप्लाई में अगर मिसमैच है तो होगा क्या कि उस पर्टिकुलर चीज़ की प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और जो सबसे ज़्यादा पैसा फेंकेगा उसको सबसे ज़्यादा सामान मिलेगा। तो this is fashion model. दुनिया के बहुत सारे देश जो हैं वो covid19 vaccine को लेकर यह फैशन मॉडल को फॉलो कर रहे हैं और भारत ने कहा कि हमें ये नहीं, हमें ह्यूमैनिटी मॉडल को फॉलो करने की ज़रूरत है। फैशन मॉडल जो है ना वो सप्लायर के लिए अच्छा है। सप्लायर जो है वो और ज़्यादा पैसे कमा पाएगा, जितना ज़्यादा वो डिमांड सप्लाई में इम्बैलेंस क्रिएट करेगा उतने ज़्यादा उसको पैसे मिलेंगे और कुछ देश जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं, लेकिन दुनिया को चाहिए ह्यूमैनिटी मॉडल। ह्यूमैनिटी मॉडल से हम और ज़्यादा दवाई को अच्छी स्पीड से प्रोड्यूस कर पाएंगे, इसकी सप्लाई कर पाएंगे एंड होपफुली ये जो नए डिजीज़ के स्ट्रेन्स हैं उनको हम रोक पाएंगे। और humanity model is morally superior as well. और इसको अचीव करने के लिए we need to remove the monopoly markups. अब फाइज़र, आपने फाइज़र का नाम सुना होगा। ये जो कंपनी है उसने एक नई शुरुआत की, एक अच्छी शुरुआत की है कि जो लो इनकम कंट्रीज़ हैं, जो गरीब देश हैं, वहाँ पर फाइज़र जो हैं वो अपने पेटेंटेड प्रोडक्ट्स जो हैं इसको नॉन प्रॉफिट प्राइस में बेचेगा, राइट। तो अपना जो खर्च है वो सारी चीज़ें निकाल कर जो भी उसकी एक ब्रेक इवन पॉइंट है, नो प्रॉफिट नो लॉस की जो प्राइस है, उसमें फाइज़र जो है वो गरीब देशों में ये सारा सामान जो है वो बेचेगा। That is a very good start. देखिए, we have to understand this thing as well कि एक फार्मास्यूटिकल कंपनी के खुद के अपने खर्चे हैं, बहुत सारा पैसा जो है वो उसके ऊपर रिस्क लिया जाता है और रिसर्च एंड डेवलपमेंट अपने आप में बहुत ही एक्सपेंसिव हैं और बहुत सारे आपके फिक्स्ड कॉस्ट हैं और इसी के साथ दूसरे ऐसे वेरिएबल कॉस्ट हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। तो पैसा कमाना जो है दैट इज़ इम्पोर्टेंट, राइट। और जितना पैसा आएगा उतना आप इनोवेट इनोवेशन कर पाएंगे, आप नए लोगों को हायर कर पाएंगे, उन टैलेंटेड लोगों को अपनी अपनी कंपनी में अट्रैक्ट कर पाएंगे। तो इसके लिए पैसे चाहिए। तो what we need to do is हम एक हेल्थ इम्पैक्ट फंड जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। और हेल्थ इम्पैक्ट फंड में ये होगा कि जो कंपनीज राइट दुनिया की मदद करना चाहती हैं तो एटलीस्ट उनका खर्च निकल जाए, उतने पैसे हम उनको दे ताकि इनोवेशंस और इन्वेंशंस जो हैं उस पर कोई भी बाधाएं ना आए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो है वो चलता रहे और हम दुनिया की मदद जो है वो ह्यूमैनिटी मॉडल से करते रहें। So that's basically everything in today's discussion, dear friends. Uh, I hope आज की इस डिस्कशन से आपको vaccine equity, ट्रिप्स और भारत का जो स्टैंड रहा है इस चीज़ को लेकर उसमें थोड़ी और ज़्यादा क्लैरिटी मिली होगी। I will see you soon with some more interesting topics. Till then, stay curious. God bless you all. जय हिंद।